नमस्कार सर, कैसे हो आप? आशा करता हूँ आप अच्छे होंगे। स्वागत है आपका INVEST CHAHAT channel पे। Quant mutual fund पे प्रेजेंट टाइम में सेबी की जांच चल रही है। Quant mutual fund पे फ्रंट रनिंग का आरोप लगा है। सेबी जांच कर रही है क्या Quant mutual fund ने फ्रंट रनिंग की है या नहीं। आप भी quant के किसी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर रहे हो तो आपके लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। मैं भी quant के स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड में अपना पैसा इन्वेस्ट कर रहा हूँ। आज की वीडियो में अपन जानेंगे फ्रंट रनिंग क्या होता है, आगे आपको क्या करना चाहिए आप अगर quant के किसी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर रहे हो तो। तो वीडियो के साथ बने रहिए, बिना देर किए हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। Quant mutual fund के किसी एक स्कीम के फंड मैनेजर ने अपने रिलेटिव को पहले ही बता दिया कि मेरे पास अभी म्यूचुअल फंड में काफ़ी सारा पैसा आया है, मैं इन कंपनियों में इन्वेस्ट करने वाला हूं। तो उसके रिलेटिव ने पहले ही उस कंपनियों के शेयर खरीद के रख लिए। स्टॉक मार्केट में जब बाइंग होती है तब स्टॉक की प्राइस ऊपर जाती है, यानी कि स्टॉक की प्राइस बढ़ती है और जिन्होंने उस कंपनी के स्टॉक खरीद रखे हैं उनको प्रॉफिट होता है। जब स्टॉक मार्केट में किसी पर्टिकुलर कंपनी में किसी पर्टिकुलर स्टॉक में सेलिंग होती है तो उस शेयर की प्राइस नीचे जाती है। अभी तक सेबी जांच कर रही है, कंफर्म नहीं हुआ है Quant mutual fund की कौन सी स्कीम के कौन से फंड मैनेजर ने इस प्रकार का फ्रॉड इन्वेस्टर के साथ किया है। आप भी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। मैं भी आपकी तरह एक नॉर्मल इन्वेस्टर हूं, मैं आपको वही सब बताऊंगा जो मैं खुद करता हूं। मैं quant के स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर रहा हूं। हो सकता है quant मिड कैप, quant का टैक्स सेवर फंड होगा, वैल्यू फंड होगा, quant का डेट फंड होगा, किसी भी फंड के फंड मैनेजर ने इस प्रकार का स्कैम किया हो, ये कंफर्म नहीं हुआ है, जांच अभी चल रही है, सेबी जांच कर रही है। आप अगर उस स्कीम में इन्वेस्ट कर रहे हो तब आपको इफेक्ट पड़ेगा। अगर quant मिड कैप के फंड मैनेजर ने ऐसा स्कैम इन्वेस्टर के साथ किया है तो quant small cap mutual fund पे ज्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा। मैं भी quant small cap mutual fund में पिछले तीन साल से पैसा इन्वेस्ट कर रहा हूं, अभी भी इन्वेस्टेड है मेरा पैसा। मैं आपको आगे स्क्रीन पे दिखाऊंगा कितना पैसा मेरा इस स्कीम में quant के म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर रखा है। तो इस प्रकार के जो फ्रंट रनिंग के केस है वो पास्ट में भी हुए हैं और फ्यूचर में भी हो सकते हैं, तो आपको घबराना नहीं है। हो सकता है अभी आप quant के किसी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर रहे हो, वहां से पैसा रिडीम करके एसबीआई के म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर दो, एक्सिस के म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर दो, एचडीएफसी के म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर दो। आज से एक दो साल के बाद हो सकता है एचडीएफसी में भी ऐसा फ्रंट रनिंग का केस आपको देखने को मिलेगा। पास्ट में भी ऐसे जो स्कैम है वो हुए हैं। कोरोना की वजह से 2020 में फ्रैंकलिन म्यूचुअल फंड है, मई 2020 में फ्रैंकलिन के म्यूचुअल फंड की दो स्कीम में काफी लोगों ने अपना पैसा निकालना चाहा और म्यूचुअल फंड वालों ने जो फंड है उनको ब्लॉक कर दिया, यानी इन्वेस्टर अपना पैसा निकाल नहीं पाए। ये भी डाउट आता है कि इक्विटी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो इक्विटी म्यूचुअल फंड में ऐसे स्कैम ज्यादा होते हैं। आपको बता दूं, जो फ्रैंकलिन दोनों स्कीम थी वो डेट फंड थी। डेट फंड को काफी सेफ इन्वेस्टमेंट माना जाता है म्यूचुअल फंड में। आप जहां पे जॉब कर रहे हो क्या वहां पे सब लोग ईमानदार है? कोई करप्शन नहीं करता? हर जगह पे हर प्रकार के लोग पाए जाते हैं। कोई आपको काफी ईमानदार मिलेगा, कोई आपको बहुत बेईमान मिलेगा, कोई जो मीडियम में रहेगा। इस प्रकार आप कहीं पे भी चले जाओ हर प्रकार के लोग आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद 2022 में एक्सिस म्यूचुअल फंड में भी फ्रंट रनिंग का केस लगा था। तो ऐसे केस पास्ट में भी हुए हैं और फ्यूचर में भी हो सकते हैं। तो आपको घबरा के अपना पैसा रिडीम नहीं करना है। 26 जून को क्वांट म्यूचुअल फंड से तेरह सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए का रिडम्पशन हुआ है। लोगों को डर की वजह से अपना पैसा रिडीम कर रहे हैं, अभी रिडीम कर लेते हैं, हो सकता है बाद में रिडीम कर पाए या ना कर पाए। आपका पैसा पूरी तरीके से सेफ है, सेबी जांच कर रही है, अभी तक कंफर्म नहीं हुआ है कि ये स्कैम हुआ है, तो लोग कंफर्म हुआ नहीं उससे पहले ही अपना पैसा निकालने लग गए। मैं भी quant के स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड में अपना पैसा इन्वेस्ट कर रहा हूं। मैंने अभी तक रिडम्पशन की रिक्वेस्ट नहीं डाली है। अभी भी आपको बता दूं, मैं अपना पैसा अभी नहीं निकाल रहा हूं। मेरे को किसी भी प्रकार की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, मैं इसलिए अपना पैसा कंटिन्यू ग्रो होने के लिए छोड़ रखा है। अगर आप भी लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट कर रहे हो तो ऐसी छोटी मोटी न्यूज को देख के घबराना नहीं है, आपको अपना टारगेट नहीं भूलना है। आप जब भी कमेंट करते हो आप बताते हो मेरे को 10 साल के लिए करना है, 15 साल के लिए करना है, और बीच में ऐसी न्यूज आती रहेगी। आपको बस इन्वेस्टेड रहना है, घबराना नहीं है। अभी आप स्क्रीन पे देख सकते हो ये मेरा पोर्टफोलियो है। पोर्टफोलियो के अंदर नीचे जैसे ही स्क्रॉल किया तीसरे नंबर पे आपको दिखाई दे रहा होगा क्वांट स्मॉल कैप फंड। इस फंड में मैंने अभी तक दो लाख बारह हजार चार सौ नवासी रुपए इन्वेस्ट कर रखे हैं और उसकी करंट वैल्यू तीन लाख चार हजार नौ सौ बयासी रुपए है। इस फंड में मैं कंटिन्यू अपना पैसा इन्वेस्ट कर रखा है। अभी नीचे आपको इसके ट्रांजैक्शन दिखाता हूँ। चौबीस जून को ये न्यूज आई थी कि quant के म्यूचुअल फंड पे जांच चल रही है।
उस दिन भी मेरी पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये की एक S I P quant small के म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट हुई है, मेरी एक एस I P deduct हुई है। नीचे भी आप देख सकते हो मैं कंटिन्यू म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर रहा हूं और आगे भी करूंगा जब तक सेबी जांच करके कंफर्म ना कर दे कि ये फ्रंट रनिंग का केस सही है या गलत, तब तक मैं अपना पैसा इन्वेस्टेड रखूंगा। उसके बाद जो भी मैं डिसीजन लूंगा मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगा मैंने इस म्यूचुअल फंड में क्या किया है, अपना पैसा रिडीम किया है, इन्वेस्टेड रहा हूँ, वो सब आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगा। आप जल्दी में कोई भी डिसीजन ना ले, इससे क्या होता है आपका जो गोल है उस पर इफेक्ट पड़ेगा। आपको लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना है। इस प्रकार के केस आते रहेंगे क्योंकि जिनके पास अपना पैसा जा रहा है वही स्कैम करने लग गए तो आप कैसे बच पाओगे। तो बचने का सबसे बढ़िया तरीका तो यही है, या तो आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट मत करो, अगर इन्वेस्ट कर रहे हो तो म्यूचुअल फंड से डरो मत, कंटिन्यू इन्वेस्टमेंट करते रहो। और इस प्रकार की जब भी न्यूज आती है तो आपको सेबी, एनएसई, एएमपी इन सबको अपनी जो कंप्लेन है वो दायर करनी है, कंप्लेन करनी है और बताना है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बताना है कि इस प्रकार का ये जो फ्रंट रनिंग का केस है वो इन म्यूचुअल फंड में चल रहा है। अपन ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बताएंगे तो पता लगेगा लोगों को कि इस पर्टिकुलर म्यूचुअल फंड की इस पर्टिकुलर स्कीम ने ऐसा फ्रॉड किया था, तो उस म्यूचुअल फंड में लोग पैसा इन्वेस्ट नहीं करेंगे। अगर इन्वेस्ट नहीं करेंगे तो वो फंड मैनेजर पैसा कहाँ से लेके इन्वेस्ट करेंगे। इन्वेस्टर से एक्सपेंस रेशियो के रूप में जो चार्ज लिया जाता है उसी पैसे में से फंड मैनेजर को अपनी तनख्वाह दी जाती है, यानी सैलरी दी जाती है। अपनी सैलरी पे वो फंड मैनेजर रिस्क ले रहे हैं। हो सकता है जांच में सही साबित हुआ तो उस फंड मैनेजर को वहां से निकाल दिया जाएगा, उसकी जॉब चली जाएगी और आगे किसी भी म्यूचुअल फंड में उसको रोजगार यानी कि जॉब नहीं मिलेगी। तो आपको आवाज़ उठाते रहना है, आपको कंप्लेन करते रहना है सेबी के पास, एएमपी के पास, एनएसई, बीएसई, इन सब पे आपको कंप्लेन करनी है। आपको थोड़ा बहुत भी डाउट लगे कि इस स्कीम में ऐसा कुछ चल रहा है, थोड़ा बहुत भी समझ आए तो आपको कंप्लेन जरूर करनी है और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को समझाना है। आपको ये खुद नहीं डरना है और दूसरों को नहीं डराना है कि म्यूचुअल फंड में पैसा डूब जाता है। डूबता उसी का है जो जल्दी में डिसीजन लेता है। तो आप quant के किसी भी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर रहे हो तो इन्वेस्टेड रहिए। सेबी अभी जांच कर रही है, जांच के बाद पता लगेगा कि क्या रियल में फ्रंट रनिंग का केस हुआ है। Quant mutual fund ने यह भी बोला है हम सेबी के साथ किसी भी प्रकार की जांच होगी उसमें पूरा सहयोग देंगे। तो जांच अभी चल रही है, आपको डर के मारे अपना पैसा रिडीम नहीं करना है और लोगों को भी समझाना है म्यूचुअल फंड में पैसा डूबता नहीं है। मुझे तो ऐसा पर्सनली लगता है, आपको क्या लगता है वीडियो के नीचे कमेंट करके बताएं। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।